हे हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अदानी पावर लिमिटेड के बारे में। और अदानी पावर में अगर हम देखें तो नीचे वाले लेवल से अप्रॉक्स अगर हम देखें तो छप्पन रुपये सत्तावन रुपये यानी fifty seven rupees sixty rupees के अराउंड से एक बड़ी तेजी हमें देखने को मिली और ये स्टॉक जो है एक सौ आठ रुपये के हाई तक पहुंच गया। लेकिन एक सौ आठ रुपये से लगातार अपर सर्किट और बड़े-बड़े गिरावट के साथ हमें ये अब एटी फाइव रुपीज़ के पास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो बहुत लोग का क्वेश्चन आ रहा था मुझे कि क्या ये स्टॉक डी लिस्ट होगा, तो इससे रिलेटेड बातें करेंगे। डी लिस्ट क्या होता है, डी लिस्ट होगा तो कैसे होगा, क्या प्रोसेस होता है, और साथ ही साथ हम समझेंगे कि अब ये दोबारा इस हाई को तोड़ने के लिए कब तैयार हो रहा है। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो यहाँ पे बहुत सारे आम रिटेलर्स फंसे हुए हैं, परेशान हो रहे हैं कि भैया इसमें क्या किया जाए, क्या किया जाए, डरे हुए हैं। देखिए सबसे बड़ी बात, एक साठ रुपए का स्टॉक अगर एक सौ आठ रुपए तक पहुंच जाता है, वन जीरो एट पर पहुंच गया है, तो it mean इसमें कुछ बड़ी चीजें शामिल है। बड़ी चीजें it mean की ऑपरेटर्स शामिल है, ऑपरेटर्स शामिल है। और यहाँ पे जो गिरावट का रीजन बन रहा है, अगर ऑपरेटर्स ने साठ रुपए के रेंज से बाइंग करना शुरू किया है और वो एक सौ आठ रुपए से गिराते हुए पचा, एक सौ आठ रुपए से गिराते हुए पचासी रुपए पे लेके आ गए हैं, तो उनको अभी भी कोई नुकसान नहीं है। वो लगातार अगर बुकिंग करते जा रहे हैं प्रॉफिट, तब भी उनको यहाँ पर कोई भी नुकसान नहीं है, क्योंकि वो प्रॉफिट में ही ऑलरेडी है। लेकिन यहाँ पे नुकसान किनको हो रहा है, जो भागती हुई चोर के पीछे दौड़ते हैं। जी बिल्कुल, भागती हुई चोर के पीछे दौड़ते हैं और सोचते हैं क्या पता चोर का लंगोट ही हाथ में आ जाए। लेकिन भैया उनके हाथ लगता क्या है, निराशा। क्यों? क्योंकि यहाँ से स्टॉक जब वो पकड़ने की कोशिश करते हैं, सौ रुपये जब देखा कि सौ रुपये तोड़ दिया, अब तो ये यार साइकोलॉजिकल लेवल तोड़ दिया है, अब तो ये भागेगा। तो जो जिन्होंने सौ रुपये, नब्बे रुपये, पचानवे रुपये पे बाय किया, उनको यहाँ पे अभी दुख देता हुआ नजर आ रहा है। और जिन्होंने नीचे के लेवल से बाय किया है वो थोड़ा सा सोच रहे हैं कोई बात नहीं यार, रिवर्सल आएगा। तो देखते हैं हम रिवर्सल यहाँ से कहाँ आएगा। अभी ये तो हमें समझ में आ गया कि पूरा का पूरा ऑपरेटर्स इसमें, क्योंकि रिटेलर्स के हक में नहीं है कि इतनी बड़ी बड़ी डंप यहाँ पे करें। ये लगातार तीन चार दिन की जो डंपिंग है ये किसी रिटेलर के बस की बात नहीं है, सामने साफ पता लग रहा है। चलिए एक बार एनएससी के साइट पे चलते हैं और आज का कामकाज समझने की कोशिश करते हैं। बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि वॉल्यूम्स वगैरह देखी जाए। अगर आप चाहो तो यहाँ पे भी आप वॉल्यूम्स लगा सकते हो। मैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम खोला हूँ, आपको ये समझ में आया कि आज वॉल्यूम के हिसाब से सेलिंग जो है वो आई है। देखिए आज का वॉल्यूम पिछले दिनों के वॉल्यूम से कम है, it mean आप खुद समझदार हो, समझ रहे हो। अगर आपको नहीं पता है कि इसका मतलब क्या है तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कीजिए। बहुत ही आ, खतरनाक कोर्स हम लेकर आ रहे हैं टेक्निकल एनालिसिस का, और आप Whatsapp का नंबर है नीचे, वहाँ पर क्वेरी कीजिए, पूछिए हमसे, हम आपको बताएंगे। अभी यहाँ पर अदानी पावर अपन लगाते हैं और आज के जो भी डिलीवरीज के डेटा वगैरह हैं वो हम आ, दिखा रहे हैं आपको, ठीक है। अदानी पावर लिमिटेड, राइट। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो आज स्टॉक जो है ओपन होता है छियासी रुपये पंद्रह पैसे पे, और अगर हाई देखें तो सतासी रुपये सत्तर पैसे तक आ जाता है, और लो पचासी रुपये पाँच पैसे, और अपने लो पर ही क्लोज हो जाता है पाँच परसेंट के लोअर सर्किट पे, ठीक है। लेकिन देखिए इस गिरावट में भी 47% का जो है वो डिलीवरी हमें लगता हुआ नजर आ गया है। ये अच्छी बात है, गिरावट में भी डिलीवरी लगा है। और साथ ही साथ आपको बताएं तो भैया ये अपने सपोर्ट जोन के पास पहुंच चुका है। यहां से अभी या कभी आपको रिवर्सल नजर आ सकता है। उसी रिवर्सल को हम समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो कोई अगर कोई फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप स्क्रीनर्स पे जाके भी इसका फंडामेंटल एनालिसिस चेक कर सकते हो। आपको यहाँ पर आकर अदानी पावर लिख लेना है। तो एक बार मैं आपको यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट सी पॉइंट्स बता दे रहा हूँ जो कि ज़रूरी होती है किसी भी स्टॉक को फंडामेंटली चेक करने के लिए। देखिए अदानी पावर आ, सबसे पहले पता है कि एक मतलब अगर मैं अदानी ग्रुप की बात करूँ तो उनमें कर्जा जो होता है वो भर भर के होता है। बैलेंस शीट चेक करोगे वहाँ पे रिजर्व कंपनी के पास पहले माइनस में था, अभी प्लस में हो गया, सात हज़ार करोड़ का रिजर्व है। मार्केट कैप बढ़ा है, बढ़िया बढ़ा है, आपको पता है। कर्जा इस पर जी हाँ बिल्कुल कर्जा है इक्यावन हज़ार करोड़ का, और कंपनी चौंतीस हज़ार करोड़ की आपको नजर आ रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न पे नजर डाल लीजिए तो यहाँ पर देखिए seventy four point ninety seven, यानी जितना ज्यादा मैक्सिमम माल हो सकता था प्रमोटर्स ने अपने पास रखा है। पब्लिक के पास छह परसेंट का माल सिर्फ नजर आ रहा है, इसमें भी ऑपरेटर शामिल होंगे, आ, मतलब पब्लिक के पास तो एक दो परसेंट ही होगा। और एफ आई ने ग्यारह परसेंट, डी I ने सात परसेंट माल ले रखा है। अब बात करते हैं डीलिस्टिंग की, कि डीलिस्टिंग प्रोसेस क्या है, डीलिस्टिंग है क्या। डीलिस्टिंग है क्या सबसे पहले ये समझ लीजिए। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है डीलिस्टिंग। जब कंपनी को लगता है कि भैया मेरे पास इतना ज़्यादा पैसा है कि मैं अपने कंपनी को अब अपने आप ही रन कर लूँगा, मुझे पब्लिक के पैसे की ज़रूरत नहीं है, तो वो अपने स्टॉक को डीलिस्ट करती है और कंपनी पब्लिक को पैसे मोड़ देती है। पब्लिक को पैसे जो पब्लिक के लगे हैं उसको मोड़ के, एफ आई को, डी आई को, सबको मोड़ के कंपनी शेयर बाजार से निकल जाती है। अपने शेयर को डीलिस्ट करके अकेले खुद ब खुद कंपनी अपने बिजनेस को रन करती है। डीलिस्ट का मतलब ये नहीं कंपनी डूब गई, कंपनी बर्बाद हो गई, कंपनी खत्म हो रही है।
ये बहुत सारे क्वेश्चंस थे, क्या adani group डूब रहा है, क्या इस, इसका शेयर डीलिस्ट हो जाएगा? डीलिस्ट इसलिए होता है कि प्रमोटर्स को लगता है कि मैं अकेले ही बिजनेस चला लूंगा, जैसे आपने पीछे वेदांता में देखा था, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि बिडिंग जो हो रही थी वो काफ़ी हाईएस्ट लेवल पे हो रही थी, जो पर, पब्लिक थे वो काफ़ी ज़्यादा पैसा मांग रहे थे उसका। तो यहाँ पे जब भी डीलिस्ट होगा तो आपको पूरा इंटीमेट किया जाएगा, आपको बताया जाएगा, पूरा सेबी का पूरा रूल है, उस रूल्स को फॉलो करेगी कंपनी, और साथ ही साथ आप आपको मतलब पूरा मैसेज के थ्रू या मेल के थ्रू पता लगता रहेगा। बीच में इसकी खबर आई थी, अभी ऐसा कोई न्यूज़ आता हुआ नजर नहीं आ रहा है। अब आपको क्या करना चाहिए, देखिए अब ये हर्डल इसका बहुत स्ट्रांग है। कौन सा हर्डल, ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये लेवल, ये कैंडल का हाई देखिए, ये कैंडल का हाई कितना है, ये कैंडल का हाई है भैया चौरासी रुपये पैंतीस पैसे, चौरासी रुपये। अगर कल के दिन एक लोअर सर्किट दिखाता है तो भैया ये तैयार हो जाइए लंबे डिप के लिए चौहत्तर रुपये और उसके बाद चौंसठ रुपये। लेकिन अगर यहाँ से कल रिवर्स लेता है, कल का मार्केट इसके लिए बहुत अहम है, यहाँ से रिवर्स लेता है या कल की क्लोजिंग मान लीजिए कल एक डिप दिखा देता है, यहाँ पर आ जाता है स्टॉक अस्सी रुपये पे आ जाता है, लेकिन फिर भी अगर क्लोजिंग जो है इसके ऊपर हमें दे देता है, क्लोजिंग हमें पॉजिटिव पॉइंट में दे देता है, तो यहाँ पर हमें तेजी आती हुई नजर आ जाएगी। ये टेक्निकल चीजें हैं, इसको कोई कॉर्पोरेट एक्शन या फिर कोई न्यूज़ से जोड़कर हम बातें नहीं कर रहे हैं। बाकी न्यूज़ेस भी आपको पता है अदानी पावर में अभी हो सकता है इसलिए गिराया जा रहा हो, इसलिए प्रेशर डाला जा रहा हो, डंप जा रहा हो कि नीचे से और माल बाय करनी चाह, करना चाहता हो, ऑपरेटर्स है या फिर जो भी प्रमोटर ग्रुप के मेंबर्स हैं वो और माल नीचे से उठाना चाहते हैं शायद, इसलिए। अभी आपको यहाँ पर टॉप पे एक न्यूज़ भी देखने को मिल गई थी, सेबी ने एक क्लैरिफिकेशन मांगा था और इन्होंने दिया भी था क्लैरिफिकेशन, आपको पता है। तो अभी यहाँ पे अगर आपके पास माल है तो क्या करना है, माल है अगर आपके पास, अगर आपको कंपनी, आपने माल क्यों लिया था सबसे पहले ये सोचिए। अगर आपको कंपनी पसंद है, अगर आपको कंपनी से प्यार है, आपको कंपनी लगता है तेजी दिखाएगी, तो फिर बेफिक्र होकर बैठ जाइए और आप लंबे समय का इंतजार करिए। शॉर्ट टर्म में जो स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना चाहता है वो इन्वेस्टर नहीं, गैम्बलर होता है। स्टॉक मार्केट में पैसा हमेशा लंबे समय में बनता है और अच्छा पैसा तभी बनता है। दस परसेंट, बीस परसेंट, पचास परसेंट, सौ परसेंट की रिटर्न नहीं, बाकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं हजारों हजारों परसेंट की रिटर्न्स की बात कर रहा हूँ और इन्वेस्टर्स ऐसा ही पैसा बनाना चाहते हैं। आपको क्या लगता है राकेश झुनझुनवाला अगर किसी स्टॉक में एंटर करते होंगे, दस परसेंट गिर गया, दस परसेंट बन गया, उनकी क्या हार्ट बीट रुक जाती होगी? और उनका तो कैपिटल भी कितना बड़ा बड़ा होता है, सोचिए दो सौ करोड़, सौ करोड़, मतलब एक परसेंट का भी अगर फर्क पड़े तो उनको बहुत बड़ा फर्क पड़ता है।
लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, वो हज़ारों परसेंट के रिटर्न के लिए मार्केट में आए हैं। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हो तो ऐसी कंपनी में ही माइंडसेट लगा के इन्वेस्ट कीजिए जिस आप शॉर्ट टर्म में पैसा बनाने की कोशिश मत कीजिए, लॉन्ग टर्म विजन सोचिए कि लॉन्ग टर्म में कंपनी कहाँ स्टैंड करती है। और लॉन्ग टर्म में अगर आपको कंपनी अच्छी लग रही है तो आप आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं। जो शॉर्ट टर्म के लिए आए थे उनको मैं यही कहूँगा कि अगर ये वाला लेवल ब्रेक करता है तो आपको बड़े आराम से ये वाला लेवल चौहत्तर रुपये का लेवल देखने को मिल सकता है। होप करता हूँ भैया वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है, वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो से रिगार्डिंग कोई राय है तो मुझे कमेंट में जरूर बताइए। Thank you so much guys, thanks for watching this video.